हमारे करॉली शहर में 1935 से 11 बाटी का गौसाला संचाली ते इस गौसाला की कैपिसिटी 3,000 गाय रखने की है लेकिन सरकार की तरफ से नियमित रूप से आवंटन राशी नहीं आने की कारण इस गौसाला की कठिन इस्तिती से गुजर रही है केवल जो गाय गौबत से बचाई जाती है उन पर 16 रुपे और 32 रुपे की रासी एक साल पीली मिलती है बागी पैसा हम दान लोगों को प्रेज़त करके दान के द्वारा ही खटा करते हैं और इसकी ब्रांच ठेक राम है यहां से 22 किलोमेटर दूर बहाँ पर हमारी करीब 700 ग है कुछ है जो हम गायों को ला सक है कि कोई आदमी आधा लेकर आता है तो हम इस गायों को ले ले लेते हैं हम भार से लाने को प्रेयास नहीं करते हैं भूच जगर फिली होई है और गौशवचालाओं पे सरकार अगर उनको पुरा सहयूब करें अनदान दे तो वह कर अच् तक आपकी गायों को डवाईयों का गायों को निदारे निदार्य मावदन तो है नहीं जब फून करते हैं पाइड जब अवियान को अवयान चलता है तो इंजेक्शन बगर सारी गायों कर लगा जाते हैं सरकार का पश्चु परन विवाग है उस विवाग को सरकार करोड़ों रुपे का बजट आवंद करती है उस बजट में से थोड़ा सा हिस्सा अगर वो गौशालाओं के लिए प्रती पसु अगर कुछ राशी रख दे और उनको काई कविटी के सरकार के और से सही हो गए और आप गौशाला उनको अच्छे से चलाई तो करोली के गौशाला भी उनको रखने के लिए दूट से बचाव के लिए पानी से बचाव के लिए अच्छे प्रवंद किये होए लेकिन सारा सारा जो पैसा है वो स्थानी दान दाता में लगाया और मेरा समदाय चाहता है कि हमारी करोली की गौसाला को नियमत रूप से आवंटन रासी मिले ताकि सारक पर घूमने वाली गायों को वह किसी के द्वारा छोड़ी वाई गायों को भी गौसाला में रखा जा सके जिसके लिए गौसाला विवाक के डायरेक्टर का राजेंद किशन का मोबाइल नमबर है 1412740519 इन पर कॉल करें और दवाब बनाएं सुनीता कसेरा इंडिया अनहर के लिए